चिरिष्टों का सौधा होने लगा, चलने लगा इंतकामों का सिलसिला जब आस्मानों की ख्वाहिश होने लगे, इंसानियत अपनी आदत खोने लगे अब हर किसको मिले, और जीत किसको मिले, बस वक्त के हाथ में हैं वेसला कैसी कश्मकश इस सिद भरी जंग का अंजाम किसको पता इस सिद भरी जंग का अंजाम किसको पता बस वक्त के हाथ में हैं वेसला कैसी कश्मकश कैसी कश्मकश कैसी कश्मकश मौसी, तली की बात है शांतनू के दूद में किसी ने आसिट मिला दिया क्या ये क्या कह रहे हो तुम साहिट मौसी मौसी मुझे तो लग रहा है कि इस घर में कोई ना कोई जरूर है जो हमारे दुश्मनों से मिला हुआ है और उस पर आपको कड़ी नजर अखनी होगी मौसी लिकिन समझ में नहीं आ रहा है कि ऐसा कोई क्यों कर रहा है और कौन है जो ऐसा कर रहा है देखो बेटा जरूर इस घर पर किसी की बुरी नजर नजर नगी है पर तुम चिंता मत करो मैं उसका भी उपाय कर रहाऊंगी सब ठीक हो जऑ लई का बिठा मौसी अब जो केच करना है वब आपको करना है सबकुछ आपको तो देखना समझना है मौमब से कहा तुमें साह सबकुछ देखना समझना मुझे ही तो है तुमारा ये घर तुम्हारी जायदाद और तुम्हें भी अब मैं इस कदर देखूंगे कि तुम्हें कुछ भी समझ में आएगा कुछ भी तनू अपना गम बताने से दिल हलका होता है लेकिन तुम तो अपना गम किसी से बाटने ही नहीं चाहती बस अपनी ही उल्जन में उल्जी रहती हो खुशी दिस उल्जन का कोई हल ही ना हो उसे बताकर दूसरों को परेशान क्यों करो हर उल्जन का कोई ना कोई हल जरूर होता है तनू नहीं खुशी तुम में ही समझोगे सब सब बताओ तनू तुम्हारे उचल शांतनु को लेके है ना इतने दिन से मैं तुम्हारे घर में रहे हूँ तुम्हे समझने में मैं धोका नहीं खा सकती मुझा लगता है तुम शांतनु को लेके बहुत चिंते थो ऑख पाकूसए कल जो भी गटना हुई है कली नहीं कल से पहले भी तुम इतनी चिंतिता परेशान थी तनू और ये उस दिन से हुआ है जिस दिन तुम में साहिल भया की बिमार ना होने की बात बताई थी और शानतनू गाय वहा था तुम कुछ भी सोच रहे हो येकिन अभी मैं कुछ भी बताना नहीं चाहती हूँ उससे पहले मैंने तुमें शानतनू को लेकर इतना परेशान नहीं देखा था तनू लेकिन उस दिन के बाद तुम इतना परेशान हो गए कि तुमने मुझसे खुद कहा कि मैं शानतनू को लेकर हमेशा उसको करीब रहा करूँगी हाँ खुशी मैंने कहा था मा हूँ मैं शांतनू की उसकी चिंता तो मुझे होगी हुए जबकि उस वक्त कुछ नहीं हुआ था शांतनू खेलते खेलते राजलक्षमी मौसी के कमरे में पहुँच गया था और फिर वो मिल गया था मुझे हैरानी होती है कि तुम शांतनू को लेके इतना चिंतित क्यों हो कहीं ऐसा तो नहीं तुम्हें किसी बात का अंदिशा पहले से ही हो खुशी तुम अपनी ये बातें अपने तक ही रखना इस वक्त में तुम्हारे किसी भी सवाल का कोई भी जवाद नहीं दे सकते खुशी, शांतनू कहा है मैं उसे नहला देती दुम्हाइब कैसी पश्मतश नहाएं का मिला बेताथ मैं अभी तुरा तबर के आपको अले ले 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 मैं अभी तबर के आई ताई झाँ आँ ज्ग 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 -जय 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 अजे भूलिखो! तुम रोप क्यों रही हो मैंने पूछा तुम रोप क्यों रही हो आप जोब ही कर रही है अच्छा में कर रही है मुझे मालूम है पर क्या करूँ मजबूरी इंसान से जो भी करवा है वो कम है अगर मेरे बच्चे को कुछ हो ना ना तुमारे बच्चे को कुछ भी नहीं होगा अरे होसे उसे कुछ कैसे हो सकता है वो इस खांदान का चिराग है साहिल और कुमारे प्यार की निशानी है बस बस मैं तुमसे सिफ इतना ही कहना चाहती हूँ कि उसे कुछ नहीं होगा मैं तो आपसे पहले भी दिया चुकी हूँ कि मुझे आपसे कोई शिकायत दे तो इस बात को यही पर खांदाना चाहती हूँ तो क्यों मेरे पच्चे के पीछे पढ़ी गया हाँ नहीं तुमरे बच्चे के पीछे कहा बढ़ी हूँ अगर पीछे पढ़ी हूँ तो उसका असर अपर तुमें देग चाहता देखो तुम खामका मुझ पर इलजाम लगा रही हूँ जो कुछ भी होता है ना वो वो उपर वाला करता है हम तो बस निमित मात रहें आज तक शांतुम को कुछ देगा आगे भी उससे कुछ नहीं होगा लेकिन बार बार तुझे ये याद दिलाना बहुत जरूरी है कि उसके साथ कुछ भी हो सकता है मौती, मैं तो आपसे पहले भी कह चुकी हूँ कही बार कि इस मामले को मैं यही पर खत्म कर देना चाहती हूँ लेकिन अगर आपकी समझ में मेरी पात नहीं आई ना तो ठीक है फिर बात को शुरू भी मैं ही करूगी और खत्म भी मैं ही करूगी क्या क्या है अरे कौन फोन कर रहा है बार बार अगर आप बात नहीं करना चाहते तो फोन क्यों करते हैं कौन अरे क्यों परेशान कर रहे हो हलो कि इसका नंबर रहे है एक तो आपने हमारे मुबाइल पर फोन किया है और आप हमें नहीं जानते हैं कहीं किससे बात करनी है आपको जी देखिये मुझे बार बार इस नंबर से फोन आ रहे थे इसलिए मैंने कॉल बैक किया जना लड़कियों का नंबर हासल करके फिर उनसे फोन पर बात करना और कहना किस नंबर से फोन आया था ऐसा एक्सक्यूज देना यह बहुत पुराना तरीका हो गया है मिस्टर हमें आपके ही फोन का इंतजार था जी आप आप हैं कौन पैचानिये हम कौन हैं आप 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 वही हो सकती हैं जसने इस्पताल में मुझे खून दिया था ओमाइग गोड़ आप इतनी दिल में हमारा नाम भी बूल के वह गया है तो आपको मेरा नाम तो याद है मैं आपको कैसे बूल सकतना आपको मुझे नहीं जिंदागी दी हम तो आपको चाह कर भी नहीं भूला पा रहे हैं जी, क्या? हाँ, हाँ, मतलब कि हॉस्पिटल से आने के बाद आपको तो नहीं लगा केटलस, थैंक्स के लिए तो एक कॉल कर दे थैंक्यू वेरी मुच ऐसे नहीं, आपको मुझसे मर कर थैंक्स कहना होगा जी बिल्कुल, कहिए, कहां मिलना चाहती है यह हम आपको कल बताएंगे बाई, सिया बाई हाँ, हाँ, राजलक्ष्मी मैं सब समझ गई पस इतना ही मुद्धा काफिया उस तनू को बदनाम करने के लिए मैं अभी उसे सबक सिखाते हूं तनू से मिलने जा रहे हैं उसे जरा सबक सिखाना है और हाँ, अगर तुम से कोई पूछे कि तुम एक्सिटेंट के वक्त कहा जा रहे थे तो यही कहना है कि तुमने तनू को नहीं बलकि तनू ने तुम्हें मिलने के लिए बुलाया था समझ गई? से से सी कशमकश यह तुम क्या कहरी है तो यह तुम्हें पूरा बादरूम देख लिया नाहीं वहां को एलेक्ट्रिक शॉक लग रहा है और नाहीं किसी वायर का टुकडा मिला मुझे तुम बानो या ना मानो साही लेकिन उस वक जब मैंने पाने में हाथ डाला तो उसमें इलेक्ट्रिक शॉक था भावी कहीं ऐसा तो नहीं कि उस दिन आप दूद की बॉटल वाले हाथ से से इतना जादा डर गई हो कि आपको हर जगा सच मालो पूरवा मैं सच कह रही हूँ पाने में लेक्ट्रिक शॉक था अगर मैं शांतों को नहलाने के लिए उसमें बिठा देती तो पताने क्या हो जाता भाया जरूर इसके पीछे कोई न कोई बात तो है बात है तो क्या है और इसा हो रहे तो क्यो हो रहाया जो आप यहां बद मुझे तुमसे नहीं तनों से बात करने है तनों से क्या बात करने है तो क्योंकि मेरे सवाल का जवाब सिर्थ तनों दे सकती है मैं आपके किस सवाल का जवाब दूँगी उसी सवाल का जवाब जिस सवाल में न जाने कितने सवाल छुपे होए और जिसका मतलब सिर्फ तुम बता सकती हो क्योंकि मेरे मैं का एक्सिटेंट भी इसी मामले से चुड़ा हुआ है नानी माप ये क्या कह रही है अब मैं ठीक कह रही हूँ वोचो इस से किसने मैं को मिलने के लिए किसले बुलाय था किसने मैं को मिलने के लिए बाहर बुलाया और उससे भी बड़ा सवाल तो ये है कि जब मैं किससे मिलने के लिए चा रहा था तो रास्ते में उसका एक्सिटेंट हो गया ये ये क्या कह रही है आप मैंने मैं को नहीं बुलाया तो फिर का उसने तुम्हे बुलाय था और तुम उससे मिलने के लिए तैयार में हो गई हाँ मैं ने मुझे बुलाय था वो वो मुझे कोई रास की बात बताना चाहता था जूट मत बोलो वो तुम्हे क्या रास बताएगा मुझे सिर्फ ये बताओ कि मैं को मिलने के बहने बुला कर उसके एक्सिदेंट के पीछे कही तुम्हारा हाथ तो नहीं है मुझे मेरे सवालों का जवाब चाहिए तनू कि तुमने मैं को मिलने के लिए क्यों बुलाए था और आस से में उसका एक्सिदेंट कैसे हो गया ये ये कैसा इजाम लगा रही है मैं मैं बला उसे मिलने के लिए क्यों बुलाओंगे उसके एक्सिदेंट से मुझे क्या लेना देना अगर कोई लेना देना नहीं तो तुम कल मैंग से मिलना हॉस्पिटल क्यों गई थी और जब पूर्वा डॉक्टर से बात करने गई थी उसक्षट तुमने मैंग छोड़कर डॉक्त करने गई थी हाँ याद है और मुझे ये भी अच्छी तरह से याद है कि मैं डॉक्टर से मिलने के लिए बाहर गई थी और मैंने ही तनु भावी को मयंग भईया के पास रुखने के लिए कहा था और आप उसी बात का फाइदा उठा रही है पूर्वा तुम भूल रही हो कि तुम मेरे ही घर की बहुँ हो और शायद आप ये भूल रही है कि मैं इस घर की बेटी हूँ और आप जिस पर इल्जाम पर इल्जाम लगाए जा रही है वो मेरी भावी है मैं जानती हूँ तुम्हारा उससे कोई भी रिष्टा हो मुझे कोई लेना देना नहीं है मैं उन्टूटे वे रिष्टों की लाश सजाने नहीं हाई मैं सिर्फ इतना जानने आई हूँ कि मेरे मैं के साथ ही हाथसा क्यों हुआ क्योंकि मैं चांदती हूँ कि इस हाथसे के जिम्मेदार कोई और नहीं सिर्फ तन हुआ है बस कीजी आप मेरे ही घर में अब मेरी पत्ती पर उंग्लिया उठा रही है और आपको लग रहा कि मेरे कीम कर लूँगा और नानीमा भावी को ये बात भी मैंने ही बताई थी कि मैं बहा का आक्सिडेंट हुआ है और वो हॉस्पिटल में है मैं हॉस्पिटल जा रही थी और भावी मेरे साथ चली गी आप तो अच्छे खासे इंसान की अच्छाईयों को गुराईयों में बदलने में लगी रहती है देखिए आपको जितने सवाल खड़े करने थे आपने कर दिये अब आप जा सकती हैं उसे हाँ हाँ जाती हूँ लेकिन जाने से सवाल मिठे वाली नहीं और जिस दिन मुझे इन सवालों का जवाब मिला मैं फिर वापस आओंगी फिर वापस आओंगी मैं जारे नहीं जाने जाओंगी में हाँ है